आजकल भारत समेत पूरी दुनिया में ऑनलाइन gaming का काफी बोलबाला चल रहा है। gamers को कई online प्लेटफॉर्म्स पर ऑनलाइन gaming के ऑप्शन मिलते हैं और उन games को खेलते उन्हें कई खास रिवॉर्ड मिलने का भी ऑफर मिलता है। इस चक्कर में gamers ऑनलाइन गेम के जाल में फंसते जाते हैं। इस वजह से भारत के गृह मंत्रालय ने gamers के लिए चेतावनी और कुछ खास gaming टिप्स भी जारी किए हैं। दरअसल भारतीय गृह मंत्रालय के साइबर विंग ने स्मार्टफोन पर ऑनलाइन गेम खेलने वाले यूजर्स के लिए चेतावनी जारी की है। उन्हें गेम खेलने के दौरान होने वाली धोखाधड़ी से सावधान रहने को कहा गया है। इसके अलावा gamers ने यूजर्स की सुरक्षा के लिए कुछ खास gaming टिप्स भी बताए हैं। ऑनलाइन gamers के साथ हो रहा फ्रॉड। दरअसल साइबर क्राइम दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है और साइबर क्रिमिनल्स लोगों के साथ धोखाधड़ी करने के लिए रोजाना नए नए तरीकों का आविष्कार करते रहते हैं। उनमें से एक तरीका ऑनलाइन gaming के लिए भी अपनाया जाता है। स्मार्टफोन या लैपटॉप पर भी ऑनलाइन गेम खेलने वाले gamers को साइबर क्रिमिनल्स कुछ ऐसे खतरनाक लिंक सेंड कर देते हैं, जिसे क्लिक करने के बाद gamers के बैंक अकाउंट डिटेल पूरी तरह से या यूं कहें पूरी कमाई उस फ्रॉड इंसान के पास चली जाती है। इसी कारण से सरकार ने ऑनलाइन गेम खेलने वाले gamers के लिए वार्निंग जारी की है और कुछ सुरक्षा के लिए सेफ्टी टिप्स भी बताए हैं। ऑनलाइन gamers के लिए सरकार के टिप्स: किसी भी ऑनलाइन गेम का ऐप सिर्फ Google Play Store, Apple Play Store या उस गेम की आधिकारिक वेबसाइट से ही डाउनलोड करें। ऑनलाइन gaming ऐप डाउनलोड करने से पहले हमेशा गेम की वेबसाइट और पब्लिशर की पूरी जानकारी को चेक कर लें। ऐप को डाउनलोड करते वक्त ऐप आपके फोन के कुछ जरूरी चीजों का एक्सेस मांगता है, लेकिन आपको उन्हीं फाइल्स का एक्सेस देना चाहिए जो गेम खेलने के लिए जरूरी है। ऑनलाइन गेम खेलते वक्त gamers अपने साथी खिलाड़ी के साथ gaming प्लेटफॉर्म पर ही चैट भी करते हैं। ऐसे में चैटिंग के दौरान gamers को अपनी पर्सनल डिटेल शेयर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि सामने वाला प्लेयर नहीं बल्कि साइबर क्रिमिनल भी हो सकता है।